शरीर में पित्त दोष संतुलित होना बहुत ज़रूरी है। ये पित्त बढ़ गया तो भी तकलीफ है और पित्त कम हो गया तो भी क्या होता है, शरीर में जो एक चैतन्य जैसा है, ताकत है, अग्नि है, वो कम हो जाता है। फिर क्या होता है, आपको भूख नहीं लगती, खाने की इच्छा नहीं होती, खाना खाते हैं उसमें टेस्ट नहीं आती, पाचन ठीक नहीं होता और बहुत कोशिश करते हैं लेकिन वो पाचन ठीक न होने की वजह से खाना बराबर हजम नहीं होता, बाकी तकलीफ़ें होती है। क्योंकि पाचन ठीक नहीं है तो फिर ये तो बीमारियां तो खुल ही गई। तो इसके लिए पाचन ठीक होने के लिए दो तन्वीशता अगर आप दिन में दो तीन बार लेते हैं या बहुत ज़्यादा पित्त की तकलीफ़ है तो चार चार तन्वीशता सवेरे शाम लीजिए। एक बार पित्त ठीक हो गया फिर दिन में दो बार कीजिए। घरेलू भी ये जो पित्त बढ़ता है उसके लिए नुस्खा होता है, वो है घरेलू घी। घी ऐसा है कि पित्त के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। घी शक्कर या घी लेने से शरीर में बढ़ा हुआ पित्त कम हो जाता है। और आपने देखा होगा दाल चावल पे अगर हम घी डाल के लेते हैं तो उससे जो तृप्ति आती है वो कुछ अलग ही होती है। तो इसीलिए अगर पित्त कम हो गया है तो उसे बढ़ा के अग्नि दीपन करना ये भी बहुत ज़रूरी है और इसीलिए रोज़ लेते रहिए दो तन्वीशता टैबलेट्स।